दूसरा क्वेश्चन है कोसिकेंट एक्स दिया हुआ है माइनस वन बाई टू, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आएगी 240, ठीक है। 240 क्यों आई है? क्योंकि एक्स लाई करता है थर्ड क्वाड्रेंट में पाई से थ्री पाई बाई टू। अब एक्स की वैल्यू यानी थीटा की वैल्यू या फिर एंगल की वैल्यू आप जो इक्वेशन का मान निकालना है उसमें रखिए। फोर टेंजेंट स्क्वायर 240 प्लस का थ्री कोसिकेंट स्क्वायर 240, ठीक है। तो फोर टेंजेंट 240 होता है रूट थ्री, थर्ड क्वाड्रेंट में है तो पॉजिटिव रहेगा अंडर रूट थ्री, प्लस का थ्री कोसिकेंट 240 होता है टू बाय रूट थ्री और थर्ड क्वाड्रेंट में है तो माइनस का होगा, फिर उसका ऊपर से स्क्वायर, ठीक है। तो आगे सोल्व कीजिए, चार गुना तीन, ठीक है, प्लस तीन गुना दो का स्क्वायर चार और रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, तो थ्री से थ्री कैंसिल, चार तीन बारह और चार सोलह, तो ऑप्शन फोर है वो हमारा सही आंसर है।